नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल EXAM SABHA में। और आज हम डिस्कस करेंगे, जैसा कि आप टॉपिक समझ सकते हैं कि Rewa solar जो project है उसका इनाग्रेशन किया गया है, ठीक है, वो कंप्लीट हो चुका है, उसका इनाग्रेशन किया गया अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो उसके बारे में कंप्लीट डिस्कशन करेंगे, क्योंकि ये आपका रिन्यूएबल एनर्जी के लिए भारत का एक सशक्त कदम हो सकता है। और आने वाले समय में कई लोग इस project को, अगर ये सफल होता है, ठीक है, तो साल दो साल में इस project के हिसाब से और लोग और प्रदेश भी इस, इस तरह के काम भी करना चाहेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि इसको इनाग्रेट किसने किया। तो आप जानते रहिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनाग्रेट किया, ठीक है, टेंथ जुलाई 2020 को किया, ये भी आप जान लीजिए। और ये Asia's largest 750 megawatt solar power project है, ये एशिया का सबसे बड़ा आपका पा-, सोलर पावर project है, ठीक है। लोगों ने कोल बेस्ड एन टी पी सी वगैरह का आपने सुना होगा, तो कोल बेस्ड पावर प्लांट का नाम सुना है, थर्मल पावर प्लांट। तो लेकिन जो सोलर पावर प्लांट की अगर बात करते हैं तो इंडिया का ही नहीं अपितु एशिया का ये सबसे बड़ा पावर प्लांट है। और इसकी जो कैपेसिटी है, कभी आपसे एग्जामिनेशन में पूछ ले तो जानते रहिए कि 750 मेगावाट है, ठीक है। ये लोकेटेड है Rewa, Madhya Pradesh में है, तो Rewa में ये लोकेटेड है। और जो solar park was developed by the Rewa Ultra Mega Solar Limited, RUMSL ने इसको डेवलप किया है। ये, ये सारी चीज़ें एग्जामिनेशन के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि किस, कौन सी संस्था थी जिसने इसको, अ, डेवलप किया है। तो उसका नाम एक बार मैं फिर से पढ़ूंगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपका एग्जामिनेशन से पूछ सकता है। सो नाम है the Rewa Ultra Mega Solar Limited और ये आपका joint venture कंपनी है, ठीक है। अ, इसने मतलब कि कैसे इसको बनाया समझिएगा। Joint venture कंपनी थी किसकी किसकी, Madhya Pradesh Urja Vikas Nigam Limited MPUVNL, फिर से पढ़ता हूँ, Madhya Pradesh Urja Vikas Nigam Limited वो थी, and Solar Energy Corporation of India SECI थी, ठीक है। तो ये दोनों जो कि SECI क्या है, a central public sector undertaking है, तो इन दोनों ने मिल करके इसको कंबाइंड joint venture के द्वारा एक कंपनी, अ, इसको कंबाइन करके डेवलप किया जिसका नाम था Rewa Ultra Mega Solar Limited, ठीक है। इसको यहाँ पे उन्होंने बनाया। अब बात करते हैं थोड़ा सा और इसके आगे, ठीक है। तो कुछ हेडलाइन पढ़ते हैं कि क्या क्या हेडलाइन इसमें है। सो पहली चीज़ ये है कि ये its payment security mechanism for the reducing risk to power developer has been recommended as a model to other state by MNRE। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है, पता है कि सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे पहले कभी होता था कि अगर आप किसी पावर कंपनी से, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, अ, एनर्जी ले रहे हो या फिर पावर ले रहे हो, तो उसके लिए एक टाई अप होता था, एक मैकेनिज्म होती थी, लेकिन वो उतना सेफ मैकेनिज्म नहीं था। ये पहली बार ऐसा है कि पेमेंट सिक्योरिटी मैकेनिज्म जो है वो मिसाल बन सकता है जो कि आपका रिड्यूस करता है रिस्क को। जैसे कि एनटीपीसी ने बना के तो दे दिया एनर्जी, लेकिन इसको डिस्ट्रीब्यूट करने वाली कंपनियां अलग-अलग होती हैं। कभी-कभी क्या होता है कि जो कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करती है उनको घाटा हो जाता है, क्योंकि अगर सेल नहीं होता या फिर उनका एनर्जी लॉस हो जाता है तो उसकी वजह से उनको घाटा सहना पड़ता है। तो इस बार ऐसा है कि इसमें रिस्क जो है काफ़ी कम है। तो इस पर्टिकुलर मॉडल को पूरा इंडिया में अलग-अलग पोजीशन पे इसको लागू किया जा सकता है। तो ये एक आपका मॉडल भी बन सकता है। It has also received World Bank, World Bank Group President, President's Award for the innovation and excellence. यहाँ पे समझने वाली बात है कि वर्ल्ड बैंक का एक ग्रुप प्रेसिडेंट जो है तो उसका अवार्ड जो है किस कैटेगरी में? इनोवेशन एंड एक्सीलेंस कैटेगरी में इस पर्टिकुलर project को दिया गया है, ठीक है, रीवा पावर project को दिया गया है। And was included in the book, और मोदी जी ने एक बुक रिलीज़ किया था जिसका नाम था a book of innovation new beginnings, तो उसमें इसका जिक्र है, ठीक है, इसकी चर्चा की गई है। The project is also the first renewable energy project to supply to an institutional customers outside the state. ये पहली बार ऐसा है कि कोई भी रिन्यूएबल एनर्जी का ऐसा project बना जो कि अदर स्टेट को भी सप्लाई कर रहा है एनर्जी, ठीक है। जैसे ही ये कहाँ कहाँ सप्लाई करता है उसके बारे में भी आप जान लीजिए। चौबीस परसेंट अपनी जो एनर्जी है, टोटल हंड्रेड परसेंट एनर्जी का चौबीस परसेंट जो है वो आपका दिल्ली मेट्रो को दिया जाता है। इसी तरीके से जो रिमेनिंग सेवेंटी सिक्स परसेंट है वो आपका Madhya Pradesh का डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी जो है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी होती है, हर प्रदेश की अपनी पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी होती है, जैसे यूपी का भी है, एमपी का भी है, हर स्टेट का। तो एमपी की जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है छिहत्तर परसेंट का उसको ओन करके उसको सप्लाई करती है। और भी बात समझते हैं कि project also amplified India's commitment to attain the target of 175 gigawatt, gigawatt या गीगावाट जो भी बोलना उसको बोल सकते हैं, of installed renewable energy capacity by the 2022। तो कहने का मतलब है कि 2022 तक जो हमारे देश का प्रतिबद्धता है कि हम रिन्यूएबल एनर्जी के द्वारा 175 गीगावाट जो पावर है उसको, उस टारगेट को अचीव करेंगे, तो ये एक सशक्त कदम हो सकता है, जिसमें से 100 गीगावाट जो है वो केवल सोलर इंस्टॉल्ड कैपेसिटी से हम जनरेट करने वाले हैं। तो ये एक नया आपका स्तर हो सकता है। और यहाँ पे एक बार मैं फिर से बताऊंगा कि Rewa Ultra Mega जो सोलर Limited है, ठीक है, ये आपका एक एजेंसी है, ठीक है, जिसने इस project को joint venture, जिसमें Madhya Pradesh Urja Vikas Nigam Limited और Solar Energy Corporation of India, इन दोनों के joint venture के द्वारा इसको कंप्लीट किया है। यहाँ पे थोड़ी और चीज़ बतानी थी इसलिए मैंने इस पेज को खोला है, फिलहाल इसको मैंने पहले ही बता दिया था। जो आपका Rewa Ultra Mega Solar Limited, जिसको RUMSL के नाम से जान रहे हैं, इसको सेटअप किया गया था जुलाई 2015 में, कभी आपसे पूछ सकता है। और उस समय जो आपका Principal Secretary थे इस पर्टिकुलर project के, उनका नाम था Manu Srivastava, ठीक है, जो इसके project के कंप्लीट होने तक इसी पद पर बने रहे, चेयरमैन पद पर बने रहे। समझिएगा, Principal Secretary New and Renewable Energy Government of Madhya Pradesh as its chairperson, इस, इस पर्टिकुलर project के Chairperson थे, and he continued as its chairpersonship till the completion of project. जब तक project कंप्लीट नहीं हो गया तब तक वो अपने पद पे बने रहे। तो ये भी आपसे पूछ सकता है कि आखिर Rewa Ultra Mega Solar Limited कब इस्टेब्लिश किया गया और वो किसके Chairperson, चेयरपर्सनशिप में किया गया, तो ये सारी बातें आपसे पूछ सकता है। थोड़ी सी और डिस्कशन करते हैं कि इसको शुरुआत कैसे किया। कोई भी चीज़ शुरुआत होती है, जैसे मैंने बताया कि पहले इसको आपका सेटअप किया गया ये पर्टिकुलर project बनाने के लिए, फिर इसके बाद आपका पॉलिटिकल स्तर पर भी काम होता है, जैसे कि मुख्यमंत्री जी टाई अप करेंगे आपका सेंट्रल गवर्नमेंट से, तब जाके तो होगा। So power purchase agreement and the all other agreements of the project were signed in the April seventeen two thousand seventeen. तो ये जो पावर project का एग्रीमेंट था 2017 में ही अप्रैल 17 को भोपाल में in presence of Shivraj Singh Chouhan, जो कि चीफ मिनिस्टर थे उस समय के, आज भी हैं, ठीक है, बीच में नहीं थे, तो उनके साथ वेंकैया नायडू जो उस समय अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर थे, ठीक है, शहरी विकास मंत्री थे, और साथ में एक और केंद्रीय मंत्री थे जिनका नाम था पीयूष गोयल, वो आपका केंद्रीय मंत्री थे किसके, power coal mine and new renewable energy, इस पर्टिकुलर मंत्रालय के मंत्री थे। ये दोनों लोग उपस्थित थे, उन्हीं की उपस्थिति में ये आपका टाई अप जो था, एग्रीमेंट था, उसको वहाँ पे पास किया गया था, परचेज किया गया था। उसके बाद क्या होता है कि the project was part commission in the July five two thousand eighteen. और उसके बाद project को उसके बाद कमीशन किया गया। कहने का मतलब है project कोई भी चीज़ शुरू कैसे होगी, उसके लिए जितनी भी चीज़ें हैं सारी चीज़ें उपलब्ध कराना, ज़मीन उपलब्ध कराना, जम-, ज़मीन का चुनाव करना, उसके साथ साथ, अ, फंडिंग करना, क्योंकि इसमें टाई अप है, आपका joint venture है, आपका मिनिस्ट्री ऑफ पावर, आपका सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, इसी तरीके से Madhya Pradesh की जो आपकी मिनिस्ट्री है, तो इस तरह से दोनों का टाई अप होकर के जो कमीशन हुआ उसकी, उसकी डेट है 5 जुलाई 2018। सप्लाई टू दिल्ली मेट्रो, ये आपका दिल्ली मेट्रो को सप्लाई की जाती है 24%, जैसा कि मैंने पहले ही बताया। कब से स्टार्ट किया गया सप्लाई करना, क्योंकि आप जानो कि जैसे जैसे project कंप्लीट होता गया वैसे वैसे इसको क्या किया गया, अ, इसका प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया गया, लेकिन कंप्लीट इनाग्रेशन अभी भी किया गया हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा, ठीक है, 10 जुलाई 2020 को, समझिएगा। So supply to Delhi metro आपका 18 अप्रैल 2019 से शुरू कर दिया गया है। So the project was completed on January third 2020, 3 जनवरी 2020 को ही इसको कंप्लीट कर दिया गया था, लेकिन the project was formally inaugurated on the July 10 2020, लेकिन 10 जुलाई 2020 को इसको फॉर्मली इनाग्रेट किया गया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। इसके थोड़ा सा और डिटेल में जाते हैं कि एक्चुअली ये कितने एरिया में बना हुआ है, ठीक है, सारी बातें जब जान रहे हैं तो सारी बातें, ताकि आपको हर चीज़ क्लियर है इससे रिलेटेड। तो समझिएगा कि Rewa Ultra Mega जो solar project है is the first solar project in the country to break the grid parity barrier, ठीक है। तो आप जानते हो कि, अ, ग्रिड वाइज क्या होता है कि हमें जितना चाहिए होता है उस हिसाब से हम इसको क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कि ग्रिड पैरिटी का कोई बैरियर नहीं रहेगा, और ये पहला ऐसा solar project है जो कि आपका एक स्टेट में पैदा हो रहा है लेकिन उसी स्टेट में नहीं, बल्कि देखो solar project का मतलब क्या होता था, उसको इतना कमर्शियल वे में हम नहीं ले सकते थे, लेकिन पहली बार इतना कमर्शियल वे में गया कि हम दिल्ली मेट्रो को भी आप, अ, इसको प्रोवाइड कर रहे हैं। इतना ही नहीं, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। It is an operational solar park spread over the area of 1590 एकड़, मतलब 1590 एकड़ में ये फैला हुआ है। अगर बात करें, अ, किलोमीटर के हिसाब से तो आपका one six point four kilometre square, कोई भी एरिया होती है तो वो आपका मीटर स्क्वायर किलोमीटर स्क्वायर में तो होगी, तो 6.4 किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में ये आपका बना हुआ है। In the Gurh tehsil of Rewa district of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh के Rewa district में Gurh tehsil जो है वहाँ पे ये आपका इसको सेटअप किया गया। कई बार एग्जामिनेशन में पूछता है, छोटे छोटे माइन्यूट पॉइंट को भी आपको जानना चाहिए। So the project was commissioned with 750 megawatt capacity in December 2020, 2019। तो 2019 में दिसंबर में 750 मेगावाट कैपेसिटी को कमीशन कर दिया गया, मतलब लगभग वो बन चुका था और अभी भी इनाग्रेट हो चुका है। मतलब ये आप पावर सप्लाई देने के लिए 100% तौर पर तैयार है। तो ये आपका हमारे भारत के रिन्यूएबल एनर्जी का जो टारगेट है 2022 का, उसको भी कहीं ना कहीं कंप्लीट करने के लिए एक सशक्त कदम है। आप जानते हो कि कोल जो है वो आपका सीमित है, और कोल से जब एनटीपीसी वगैरह जब बनाते हैं ना तो उसका जब प्रोज एंड कॉन्स अगर आप पढ़ोगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ यार ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह के वीडियोस हमारे चैनल पर पहले से उपलब्ध हैं। अगर आपका कोई कमेंट है, आपका कोई सजेशन है तो आप दे सकते हैं। इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।